जय हिंद दोस्तों, आज की सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं gk जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। दोस्तों आज की सेशन में हम लोग जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 391 से आप लोग का काम है इनको बढ़िया तरीका से नोट डाउन करते चलिए, समझते चलिए और लास्ट में अपना स्कोर भी बताना है कि इनमें से कितने आंसर आप लोग को सही हुआ है। तो चलिए क्वेश्चन है, जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है। जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? जियोग्राफी, कार्टोग्राफी, डेमोग्राफी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डेमोग्राफी। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहेंगे? डेमोग्राफी। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? रेबीज के टीके, एक्चुअल में रेबीज फैलता किस चीज़ से है? तो चूहे, बिल्ली या फिर कुत्ते के काटने से रेबीज होता है। और इनके टीके की खोज किन्होंने किया था? एडवर्ड जेनर ने, डार्विन ने, लिस्टर ने या फिर लुइस पास्चर। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लुइस पास्चर। रेबीज के टीके की खोज किन्होंने किया था? लुइस पास्चर। और सबसे पहले पेनिसिलिन की खोज किन्होंने किया था? तो एडवर्ड जेनर। याद रखिएगा एडवर्ड जेनर पेनिसिलिन। और रेबीज के टीके की खोज किन्होंने किया था? लुइस पास्चर। अगला क्वेश्चन देखिए, आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जन का जनक कौन है? आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जन का जनक कौन है? लिस्टर, हार्वे, पास्चर या फिर जेनर। तो एंटीसेप्टिक सर्जन का जनक हुआ लिस्टर। याद रखिएगा लिस्टर है एंटीसेप्टिक के जनक, वो भी आधुनिक। अगला क्वेश्चन देखिए, किसके द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया? अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी किनके द्वारा कहा गया? तो कारेंस, वॉटसन, मूलर या फिर मेंडल के द्वारा। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वॉटसन, जिन्होंने डीएनए के डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर को उनके सिद्धांत को दिया था। ठीक है, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर डीएनए का जो सिद्धांत दिया था वो दिया था वॉटसन और क्रिक नाम के वैज्ञानिक। लेकिन अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा वो वॉटसन नाम के वैज्ञानिक। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त समूह का आविष्कारक कौन है? रक्त समूह, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि हमारे शरीर में ब्लड चार प्रकार का होता है, ए, बी, ए बी और जीरो, जिनको ओ भी कहा जाता है। और जब से आर एच फैक्टर का निर्माण हुआ, आर एच फैक्टर का खोज करता हुआ, तब से ब्लड ग्रुप आठ प्रकार को हो गया। A B A positive, A negative, A B, B positive, B negative, A B positive, A B negative और ओ पॉजिटिव, ओ निगेटिव। इस प्रकार का आठ प्रकार का ब्लड ग्रुप जो है उनका निर्माण किया गया। तो यहाँ क्वेश्चन है कि रक्त समूह का आविष्कारक कौन है? Landsteiner, Louis Pasteur, Robert Koch या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Landsteiner, option number A इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन 396, हृदय का पहला प्रत्यास्थान, प्रतिस्थान का मतलब होता है ट्रांसफर करवाना, प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? हृदय का पहला प्रतिस्थापन किनके द्वारा किया गया था? तो doctor Louis Pasteur, doctor William Harvey, doctor Christian Barnard या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number C, doctor Christian Barnard. इनके द्वारा सबसे पहले हार्ट का प्रतिस्थापन किया गया था। हार्ट का प्रतिस्थापन किया गया था डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए कि एडवर्ड जेनर निम्नलिखित में से किस रोग से जुड़े हैं? एडवर्ड जेनर लकवा, ज्वार, विषु, सिका या फिर चेचक। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चेचक, क्योंकि एडवर्ड जेनर ने ही चेचक के टीके का इन्वेंट किया था, तो चेचक से जुड़े हुए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? विकास का सिद्धांत किनके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो अरस्तु के द्वारा, डार्विन, पाश्चर या फिर ग्रेगर जॉन मेंडल के द्वारा। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डार्विन के द्वारा। ठीक है, डार्विन का सिद्धांत है कि वैसे जीव हमारे इस एनवायरनमेंट में रह सकते हैं जो उनके लिए सुटेबल हो, जो ये एनवायरनमेंट अगर उनके लिए सुटेबल है तो वो जीव इस एनवायरनमेंट में आसानी से रह पाएंगे। अगर ये एनवायरनमेंट उन जीव के लिए सुटेबल नहीं है तो उनका प्रजाति हमेशा के लिए विलुप्त हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किन्होंने किया था? मेमन ने, स्लाइडेन ने, रॉबर्ट हुक ने या फिर मेयर ने। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मेयर। याद रखिएगा हिस्टोलॉजी शब्द का सबसे पहले उपयोग किया गया था मेयर के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस प्रकार के ऊतक शरीर की सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? किस प्रकार के ऊतक शरीर की सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? एपिथेलियमी ऊतक, संयोजी ऊतक, पेशीय ऊतक या फिर इनमें से कोई नहीं।
आप लोग कमेंट कीजिएगा इनके राइट आंसर को। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एपिथेलियमी ऊतक। हमारा जो स्किन बना हुआ है वो स्किन एक्चुअल में एपिथेलियमी ऊतक का बना हुआ है। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा स्किन के अध्ययन को क्या कहेंगे, स्किन के अध्ययन को क्या कहा जाता है। देखिए अगर संयोजी ऊतक के बारे में बात कर लेते हैं तो ऐसा टिश्यू जो पूरे ऑर्गेन्स को एक दूसरे से कनेक्ट करके रखता है, जिसमें पहला आता है बोन, दूसरा आता है ब्लड। ठीक है, ब्लड भी तीन प्रकार का होता है, एक होता है वाइट ब्लड सेल, सेल नहीं बोलेंगे कार्पोसल्स, ठीक है, रेड ब्लड कार्पोसल्स और फिर प्लेटलेट्स। चलिए, और दूसरा बात है कि बोन्स ये किस चीज़ से बना होता है, तो कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है, मोस्टली कैल्शियम का बना होता है हमारा बोन्स। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एपिथेलियमी टिश्यू। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक घाव भरने में सहायक होता है? कौन सा टिश्यू घाव को भरने में सहायक होता है? तांत्रिकीय ऊतक, एपिथेलियमी ऊतक, पेशीय ऊतक या फिर संयोजी ऊतक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एपिथेलियमी ऊतक, जो कि घाव को भरने में सहायक होता है। एपिथेलियमी ऊतक सबसे ऊपर का जो टिश्यू होता है, जो जिससे कि स्किन बना हुआ है, ये एपिथेलियमी ऊतक कहलाता है। ठीक है, तंत्रिका ऊतक जो कि नर्व सेल से मिलकर के बना होता है, जो कि मैसेज को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर करवाता है। संयोजी ऊतक के बारे में अभी डिस्कस कर चुके थे, जो कि बोन्स और ब्लड होता है संयोजी ऊतक के अंदर। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक शरीर को गर्म रखने हेतु उत्तरदायी है? कौन सा टिश्यू है जो कि शरीर को गर्म करने में और गर्म रखने में उत्तरदायी होता है? वसामय ऊतक, रोम, श्वेत ग्रंथियां या फिर संयोजी ऊतक। तो हमारी बॉडी को गर्म रखने में जो मदद करता है वो आपका वसामय ऊतक, जो फैटी टिश्यू है, ठीक है, वो हमारे शरीर को गर्म रखने में मदद करता है। चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि तंत्रिका ऊतक की इकाई है। तंत्रिका ऊतक न्यूरॉन, कोशिकीय, गुच्छिका या फिर इनमें से कोई नहीं। तंत्रिका ऊतक की इकाई कौन सा है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा न्यूरॉन। न्यूरॉन जो है वो तंत्रिका ऊतक की इकाई है, क्योंकि बहुत सारे न्यूरॉन्स मिल करके तंत्रिका टिश्यू का निर्माण करता है। न्यूरॉन क्या एक प्रकार का सेल है, अब बहुत सारे न्यूरॉन सेल मिल करके तंत्रिका ऊतक का निर्माण करता है, जो कि हमारे शरीर के हर एक अंग का मैसेज हमारे ब्रेन तक पहुंचाने और वहां से हर एक ऑर्गन तक पहुंचाने में मदद करता है। इन्हीं के जरिए हम लोग सोचते समझते हैं, सुनते हैं, देखते हैं और हर एक चीज़ को फीलिंग करते हैं, जैसे कि हीट हो गया, कोल्ड हो गया, इन सब चीज़ को फीलिंग भी करते हैं तंत्रिका ऊतक के जरिए। अगला क्वेश्चन देखिए कि संवेदना का चालन, संवेदना का मतलब होता है फीलिंग का चालन शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में किसके द्वारा होता है? तो अभी जस्ट इसको डिस्कस किए थे। देखिए संयोजी ऊतक, पेशीय ऊतक, एपिथेलियम ऊतक या फिर तंत्रिका ऊतक। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है तंत्रिका ऊतक। यह है आपका तंत्रिका कोशिका। तंत्रिका कोशिका में ये आपका दिख रहा है, ये न्यूक्लियस होता है, ठीक है। हम लोग जैसे कि जानते हैं कि न्यूक्लियस के अंदर में क्या पाया जाता है, क्रोमोसोम पाया जाता है। और क्रोमोसोम के अंदर में क्या पाया जाता है, डीएनए। डीएनए के अंदर में क्या पाया जाता है, आरएनए। आरएनए के अंदर में क्या पाया जाता है, तो एमआरएनए, मैसेंजर आरएनए, फिर उसके बाद टीआरएनए, ठीक है ना। तो इस प्रकार से, और लास्ट में होता है प्रोटीन। तो आरएनए, डीएनए, उसके बाद एमआरएनए, टीआरएनए, प्रोटीन। तो ये सब जो है ना सीक्वेंस, ये सब का सब आपका क्रोमोसोम न्यूक्लियस के अंदर पाया जाता है। क्लियर है। अगर एक तंत्रिका कोशिका के बारे में देखा जाए तो इनका जो ये भाग होता है इनको कहा जाता है डेंड्राइट्स, जो कि अगले तंत्रिका कोशिका से जुड़ता है, ठीक है। इनका ये भाग एक्सॉन कहलाता है, जो कि मैसेज को ट्रांसफ़र करता है और यहाँ मैसेज को स्टोर किया जाता है, ठीक है। इनको बोला जाता है स्वान सेल, ठीक है। ये जो भाग दिख रहा है इनको स्वान सेल कहा जाता है, इनको स्नैप्स कहा जाता है। क्लियर है। तो ये हुआ पूरा का पूरा तंत्रिका कोशिका के बारे में। अब यहाँ पे अगर बात कर लेते हैं कि एक तंत्रिका कोशिका दूसरे तंत्रिका कोशिका के साथ जो जुड़ता है, ठीक है ना, उनके बीच छोटा सा जगह होता है और यहीं पर क्या होता है, मैसेज का ट्रांसफ़र किया जाता है। एक जगह होता है, ठीक है, भेजने वाला, एक होता है रिसेप्टर, है ना, रिसीव करने वाला। मैसेज का ट्रांसफ़र इस प्रकार से जो होता है, न्यूरोमिक पैकेजिंग होता है और मैसेज का ट्रांसफ़र किया जाता है इस फॉर्मेट में। और हर एक भाग में, हमारे शरीर के हर एक भाग में इस प्रकार के तंत्रिका कोशिकाएं एक गुच्छा के रूप में पाया जाता है, जिनको तंत्रिका ऊतक भी कहा जाता है। क्लियर है। हमारे शरीर के हर एक भाग में जहां हम लोग को फीलिंग होता है, ठीक है, इन सब भागों में तंत्रिका कोशिका पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तंत्रिका ऊतक। याद रखिएगा, तंत्रिका ऊतक। अगला क्वेश्चन देखिए कि ऊंट का गुबंड, ठीक है, इनको कहेंगे, किस ऊतक का बना होता है? वसामय ऊतक का, कंकालीय ऊतक का, उपास्थि ऊतक का या फिर पेशीय ऊतक। देखिए अगर बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वसामय ऊतक। जो गुबंद होता है, इस गुबंद में बहुत सारा वसा पाया जाता है, फैटी फैटी टिश्यू का मिल, मिल करके बना होता है ऊंट का गुबंद। बट इसमें वाटर स्टोर नहीं होता है, इसमें फैट स्टोर रहता है।
कंकाली ऊतक के बारे में बात कर लेते हैं तो इसमें कंकाल होता है, हड्डी होता है, उपास्थीय जिनको कार्टिलेज कहा जाता है, जो कि नाक का टिप, जो कि कान, ठीक है ना, ये आपका उपास्थीय टिश्यू का बना हुआ है, ठीक है। और हमारा जो शरीर का बोन्स है वो कंकालीय ऊतक का बना हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, मोटापा निम्न में किसकी अधिकता के कारण होता है? मोटापा इनमें से किन के कारण होता है? शर्करा के कारण, सुक्रोज के कारण, ग्लूकोज के कारण या फिर वसा ऊतक के कारण। तो देखिए मोटापा एक्चुअल में होता किन के कारण? तो हमारे शरीर में मान लीजिए कि 60% एनर्जी का जरूरत होता है और अगर कोई बॉडी, कोई आदमी 80% एनर्जी ले रहा है तो 20% जो एनर्जी वो आपका वेस्ट है। तो ये जो वेस्ट एनर्जी है, अतिरिक्त एनर्जी, ये वसा के रूप में हमारी बॉडी में स्टोर हो जाता है, जिसके कारण हमारा शरीर धीरे-धीरे मोटापा की ओर चलता जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वश, आ, वसा ऊतक। क्लियर है? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, वसा ऊतक। निम्नलिखित में से कौन ऊतक का उदाहरण है? देखिए सबसे पहले तो बात समझिए कि ऊतक किनको कहा जाता है। तो कोशिकाओं का ऐसा समूह जो एक जैसा कार्य करे, कोशिकाओं का ऐसा समूह जो एक जैसा कार्य करे उनको ही कहेंगे टिश्यू। तो बोला इनमें से टिश्यू का उदाहरण कौन सा है? रक्त, अमाशय, यकृत या फिर मस्तिष्क। तो देखिए हमारा जो ब्लड है वो एक टिश्यू है, एक टिश्यू का उदाहरण है। ऊतक का उदाहरण हमारा ब्लड है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि मास्ट कोशिकाएं पाई जाती है। मास्ट कोशिकाएं किसमें पाई जाती है? संयोजी ऊतक में, तंत्रिका ऊतक में, पेशी ऊतक में या फिर रुधिर ऊतक में। मास्ट कोशिका, तो देखिए संयोजी ऊतक में मास्ट कोशिका पाई जाती है। संयोजी ऊतक में, संयोजी ऊतक के अंदर में आपका काउंट होता है स्किन, जो कि संयोजी ऊतक एक प्रकार से है, ब्लड जो कि संयोजी ऊतक है, और हमारे शरीर का बोन्स जो कि संयोजी ऊतक है। अगला क्वेश्चन, फेफड़ों को ढकने वाली आवरण कहलाती है। फेफड़ा का जो ऊपर का जो आवरण जो फेफड़ों को ढक करके रखता है, ठीक है ना, इस आवरण को क्या कहेंगे? पेरिकार्डियम, सिरोसा, पेरिटोरियम या फिर प्लूरा। क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? देखिए फेफड़े के ऊपर में इस प्रकार से एक आवरण होता है जो इनके चारों तरफ से घिरा हुआ होता है, ढका हुआ होता है, इनको क्या कहा जाता है? इस आवरण को कहा जाता है प्लूरा। याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, प्लूरा कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दांत का शिखर किसका बना होता है? दांत का जो ऊपर का जो भाग होता है ये भाग किस चीज़ का बना होता है? उपास्थि, काइटिन का, एनामिल का या फिर डेंटिन का। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एनामिल, है ना। देखिए अंदर का जो भाग होता है ये भाग इनको कहा जाता है डेंटिन, ठीक है, ये डेंटिन होता है। लेकिन ये जो भाग होता है ये एनामिल का बना होता है, क्लियर है, एनामिल। यहाँ से यहाँ तक के भाग को बोला जाता है क्राउन, ठीक है। फिर उसके बाद नेक कहेंगे और नीचे के भाग को क्या कहेंगे? रूट, क्लियर है, नीचे भाग को क्या कहेंगे? रूट। और यहाँ जो नसें होती है इस भाग को, इनको कहा जाता है रूट कैनाल। चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि टीथ का टाइप्स, टीथ एक्चुअल में चार प्रकार को होता है, तो कौन कौन सा चार प्रकार को होता है उनके नाम आप लोग कमेंट कीजिएगा, क्लियर है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इनेमल, ठीक है, इनेमल इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है नाभि रज्जु है। नाभि रज्जु क्या होता है? प्रौढ़ संयोजी ऊतक, भ्रूणीय ऊतक, रेशेदार ऊतक या फिर इनमें से कोई नहीं। नाभि रज्जु क्या होता है? तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा प्रौढ़ संयोजी ऊतक। नाभि रज्जु जो होता है वो एक संयोजी ऊतक होता है, प्रौढ़ संयोजी ऊतक होता है, याद रखिएगा प्रौढ़ संयोजी ऊतक, ठीक है ना, प्रौढ़ संयोजी, ये पूरा का पूरा जो है ना प्रौढ़ संयोजी ऊतक के अंदर में काउंट होता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखिए कि किसी जीवित देह के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु को क्या कहते हैं? किसी जीवित देह के भीतर कोशिका या फिर ऊतक की मृत्यु को क्या कहते हैं? न्यूरोफिलिया या फिर न्यूरोप्लेसिया, नेफ्रासिस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A, neutro neutrophilia. Option number A इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा न्यूट्रोफिलिया। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुवंश की इकाई है। अनुवंश की इकाई क्या होती है? क्रोमोसोम, लाइसोसोम, जीन या फिर राइबोसोम। अनुवंश की इकाई, देखिए अनुवंश की इकाई अगर बात कर लेते हैं तो वो है आपका जीन। अनुवंश की किसमें होता है? क्रोमोसोम के अंदर में, ठीक है, क्रोमोसोम के अंदर में पाया जाता है डीएनए और आरएनए, जिनका फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। आरएनए का फुल फॉर्म हुआ राइबो न्यूक्लिक एसिड, और इन्हीं दोनों को कंबाइंड फॉर्म में कहा जाता है जीन, जो कि अनुवांशिकी की इकाई है। अगर लाइसोसोम के बारे में देखा जाए तो लाइसोसोम एक्चुअल में गोल्जी बॉडी से बनता है। लाइसोसोम का निर्माण कहाँ से होता है? गोल्जी बॉडी से। कहाँ पर पाया जाता है? सेल के अंदर, साइटोप्लाज्म में। लाइसोसोम का कार्य क्या होता है? तो ये एक्चुअल में एक प्रकार से सैनिक की तरह कार्य करता है।
अगर देखता है कि सेल के ऑर्गेनेल्स ढंग से काम नहीं कर रहा है तो इनके अंदर पाया जाता है डाइजेस्टिव एंजाइम। ये अपने डाइजेस्टिव एंजाइम के लेवल को बढ़ा देता है और खुद को ब्लास्ट कर लेता है, जिसके कारण पूरा सेल ब्लास्ट हो जाता है। और इससे रिलेटेड इससे रिलेटेड या फिर इनके कांटेक्ट में आए जो भी सेल्स है वो इनके इन्फेक्शन से बच जाए। ठीक है, ये खुद को ब्लास्ट कर लेता है, इन्हीं इसीलिए लाइसोसोम को कहा जाता है आत्मघाती की थैली, यानी कि सुसाइडल बैग। क्वेश्चन आएगा सुसाइडल बैग किनको कहेंगे, तो लाइसोसोम। देखिए राइबोसोम के बारे में देखा जाए तो ये हमारे साइटोप्लाज्म में भी पाया जाता है सेल के, और इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के रफ भाग में भी पाया जाता है। राइबोसोम एक्चुअल में दो प्रकार का होता है, एक सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम, एक एटी एस टाइप का राइबोसोम। सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम प्रोकैरियोटिक जीवों में पाया जाता है, एटी एस टाइप का राइबोसोम यूकैरियोटिक जीवों में पाया जाता है। अब आप लोग के दिमाग में आया होगा कि प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक क्या होता है। तो देखिए प्रोकैरियोटिक सिंगल सेल एनिमल होता है, यूकैरियोटिक मल्टीपल सेल एनिमल होता है। प्रोकैरियोटिक में जो न्यूक्लियस होता है, प्रोके-, प्रोकैरियोटिक सेल का जो न्यूक्लियस होता है वो वेल डेवलप नहीं होता है, इसीलिए यह सिंगल सेल में ही पाया जाता है। लेकिन जो यूकैरियोटिक सेल के अंदर में जो न्यूक्लियस होता है वो बढ़िया तरीका से बना होता है, वेल डेवलप होता है, जिसके कारण यह डिवाइड करता है और मल्टीपल सेल में कन्वर्ट हो जाता है। क्लियर है? तो एटीएस टाइप राइबोसोम जो है वो यूकैरियोटिक जीवों में पाया जाता है, जैसे कि ह्यूमन, मुर्गा, है ना, मुर्गा मुर्गी जितने भी एनिमल्स है, इन सब, ये सब का सब यूकैरियोटिक जीव है और इसमें एटीएस टाइप का राइबोसोम पाया जाता है। अगर बात किया जाए कि राइबोसोम का वर्क क्या होता है, तो ये एमिनो एसिड के फॉर्मेट में प्रोटीन का संश्लेषण करता है और प्रोटीन का निर्माण करता है। राइबोसोम को बोला जाता है प्रोटीन फैक्ट्री। अच्छा, दूसरा है कि फोटोकॉपी मशीन भी राइबोसोम को ही कहा जाता है, इस चीज़ को याद रखिएगा, फोटोकॉपी मशीन। चलिए, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जीन। याद रखिएगा, जीन होगा आनुवंशिकी की इकाई। अगला क्वेश्चन देखिए कि जीन अवस्थित होता है, जीन कहाँ पाया जाता है? गुणसूत्रों में, माइटोकॉन्ड्रिया में, राइबोसोम में या फिर हरित लवक में। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्रोमोसोम। ठीक है, जीन कहाँ पाया जाता है? क्रोमोसोम। जीन होता क्या चीज़ है? द कॉम्बिनेशन ऑफ आरएनए और डीएनए को ही कहा जाता है जीन, जो कि गुणसूत्रों में पाया जाता है। और ये गुणसूत्र कहाँ पाया जाता है? न्यूक्लियस। न्यूक्लियस कहाँ पाया जाता है? सेल में।
चलिए बात कर लेते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में। तो माइटोकॉन्ड्रिया को बोला जाता है power house of the cell, क्योंकि यहाँ पे एटीपी के फॉर्म में एनर्जी स्टोर होता है। एटीपी जिसका फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्लियर है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट बोला जाता है कि अवायवीय श्वसन कहाँ पे होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। कोई ऐसा ऑर्गेनेल्स जहाँ पे डीएनए पाया जाता है तो माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए और राइबोसोम दोनों पाया जाता है। ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो दोहरी लेयर वाला एक ऑर्गेनेल्स है जिसके अंदर में फ्लूइड पाया जाता है जिसका नाम होता है मैट्रिक्स। मैट्रिक्स क्लियर है। चलिए, तो ये क्या करता है? एटीपी का स्टोर करता है, एटीपी का फॉर्मेट भी करता है, एनर्जी को जनरेट करता है और लैक्टिक एसिड भी निर्माण करता है जो कि वेस्ट प्रोडक्ट है। राइबोसोम के बारे में क्लियर कर चुके थे। हरित लवक जो कि प्लांट सेल में पाया जाता है, हरित लवक का तीन प्रकार होता है, याद रखिएगा कौन कौन सा। क्रोमोसोम सॉरी एक होता है क्रोमोप्लास्ट, एक होता है क्लोरोप्लास्ट और एक होता है ल्यूकोप्लास्ट। याद रखिएगा, क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। क्रोमोप्लास्ट के कारण ही पेड़ पौधा का जो फूल और फल है उसमें कलरफुल होता है। फूलों का कलर, फल में जो कलर होता है वो क्रोमोप्लास्ट के कारण होता है, जो कि हरित लवक का एक भाग है। क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट के अंदर में क्लोरोफिल नाम का पिगमेंट पाया जाता है, याद रखिएगा। क्लोरोप्लास्ट के अंदर में क्लोरोफिल नाम का पिगमेंट पाया जाता है, जिनके कारण पेड़ पौधा का जो पत्ता होता है वो ग्रीन कलर का होता है। और ये ल्यूकोप्लास्ट इन दोनों के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट करता है। चलिए, तो हरित लवक के बारे में आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है कि जीन क्या है? तो आरएनए का एक भाग है, डीएनए का एक भाग है, क्रोमोसोम का एक भाग है या फिर यकृत का भाग है। तो देखिए जीन अगर देखा जाए तो आरएनए डीएनए को ही कहा जाता है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्रोमोसोम का एक भाग है जीन। क्लियर है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जीन का वर्तमान नाम वाले वैज्ञानिक है। जीन का वर्तमान नाम वाले वैज्ञानिक कौन है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए आप लोग कमेंट कीजिएगा। देखिए ऑप्शन है हेल्डन, जोहानसन, गाल्टन या फिर मेंडल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए option number B, Johanson. Gene का वर्तमान नाम वाले वैज्ञानिक कौन है? जोहानसन। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका में पाया जाने वाला आनुवंशिक पदार्थ है। कोशिका में पाए जाने वाला जो आनुवंशिक पदार्थ वो कौन है? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, डीएनए या फिर आरएनए। तो देखिए डीएनए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। कोशिका में पाए जाने वाली जो आनुवंशिक पदार्थ है वो है डीएनए, ठीक है। और आरएनए, आरएनए तो डीएनए के अंदर में ही पाया जाता है ना। चलिए डीएनए का फुल फॉर्म आप लोग कमेंट कीजिएगा। डीएनए का डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर के नियम को किन्होंने दिया था? तो वॉटसन और क्रिक नाम के वैज्ञानिक, ठीक है। डीएनए के अंदर में पाया जाता है बेस पेयर, उन बेस पेयर का नाम आप लोग कमेंट कीजिएगा। देखिए अगर डीएनए के बारे में अगर देख लेते हैं तो डीएनए में चार प्रकार का बेस पेयर पाया जाता है, ठीक है। सबसे पहले है एडिनोसिन, साइटोसिन, ग्वानिन और थाइमिन। और वहीं पर अगर आरएनए के बारे में देख लेते हैं जो कि सिंगल स्टैंडर्ड सेल होता, सिंगल स्टैंडर्ड होता है आरएनए, तो आरएनए में भी चार बेस पेयर पाया जाता है। क्लियर है, एडिनोसिन, साइटोसिन, ग्वानिन। सिर्फ थाइमिन के जगह पर यहाँ पर क्या होता है, यूरेसिल होता है। याद रखिएगा थाइमिन के जगह पर यूरेसिल होता है। तो कोशिका में पाए जाने वाले जो आनुवंशिक पदार्थ है वो आपका डीएनए है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किस किन्होंने दिया था? तो डीएनए का डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर वॉटसन और क्रिक जस्ट अभी क्लियर किए थे। और ये रहा इनका बेस पेयर, चार बेस पेयर आरएनए का, और यहाँ जो है आपका चार बेस पेयर आपका डीएनए का। देखिए बेस पेयर किनको कहा जाता है, तो इनके बीच का जो लाइन दिख रहा है इनको बेस पेयर कहा जाता है, ठीक है। चलिए डबल हेलिक्स, ये जो हेलिक्स है ये किस चीज़ से बना हुआ है? तो देखिए हेलिक्स जो बना हुआ है वो शुगर और फॉस्फेट का बना हुआ है। याद रखिएगा शुगर और फॉस्फेट का, हेलिक्स जो है शुगर और फॉस्फेट का बना हुआ है। चलिए तो सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा वॉटसन और क्रिक, जो कि डीएनए के डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर को दिया था। अगला क्वेश्चन देखिए, माता पिता के गुण उनकी संतानों में किसके द्वारा स्थानांतरित होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रक्त द्वारा, गुणसूत्र द्वारा, हार्मोन द्वारा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा गुणसूत्र के द्वारा, ठीक है। गुणसूत्र, जैसे कि गुणसूत्र उसके अंदर में क्या पाया जाता है, न्यूक्लियोल्स, ठीक है, और उनके अंदर में डीएनए और फिर आरएनए पाया जाता है। और डीएनए आरएनए को ही जीन कहा जाता है, और इन्हीं जीन में कोड होता है जिनके जरिए संतानों में कैरेक्टर को, गुणों को स्थानांतरित करवाया जाता है। तो गुणसूत्र इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर एक है वर्ड हार्मोन्स, ये हार्मोन क्या होता है? तो देखिए हार्मोन एक प्रकार से एक्टिवेटर होता है हमारे शरीर में पाए जाने वाले हर एक ऑर्गन्स के लिए। हार्मोन्स निर्माण कहाँ से होता है? तो ग्रंथियों से। हार्मोन का निर्माण ग्रंथि से होता है, ठीक है। ग्रंथि क्या है? एक प्रकार के ऑर्गन्स हमारे बॉडी में जो कुछ न कुछ लिक्विड पिगमेंट सेक्रेट करता है, जिनको हार्मोन कहा जाता है, ठीक है, जिनके जरिए हमारे बॉडी का जितनी भी ऑर्गेनेल्स है वो वर्क करता है। चलिए अगला क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का लास्ट क्वेश्चन, किस कारण एक माता पिता की सभी संतानें एक समान नहीं होती है? आनुवंशिक की विभिन्नता के कारण, वातावरण की विभिन्नता के कारण, इन दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। किनके कारण एक समान नहीं होते हैं? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बोथ ऑफ दीज, ठीक है। अनुवांशिक अनुवांशिक विभिन्नता के कारण और वातावरण की विभिन्नता के कारण माता पिता से जो संतानें हैं वो एक समान नहीं होता है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.